हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम एक ये बहुत आसान सा क्वेश्चन करने वाले हैं। क्वेश्चन है the area of rectangular plot is 528 metre square, the length of the plot is 1 metre more than twice its breadth, find the length and the breadth of the plot. बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखिए हमें क्या क्या गिवन है। लेट हमको रेक्टेंगुलर प्लॉट का एरिया गिवन है और लेंथ और ब्रेथ में एक रिलेशन हमको दिया हुआ है कि जो प्लॉट की लेंथ है वो उसकी ब्रेथ की दोगुनी से एक मीटर ज़्यादा है। इन क्वेश्चंस में हमें बहुत ही आस, बहुत ही समझदारी के साथ रिलेशंस हमको बनाने पड़ते हैं, इक्वेशन हमको बनानी पड़ती है। और अगर आप करेक्ट इक्वेशन बना पाएंगे तो आपको बहुत आसानी तरीके से इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। क्वेश्चन कहता है the length of the plot is one more than twice its breadth, मतलब जो लेंथ है वो लेंथ ब्रेथ के दोगुने से, twice of its breadth, breadth के दोगुने से एक मीटर ज़्यादा है। ठीक है, तो हम देखिए इसको करते हैं। Let the length L and the breadth be B. हमने मान लिया लेंथ उसकी एल है, ब्रेथ उसकी बी है। तो एरिया क्या बन जाएगा, L into B. Rectangular plot का एरिया एल इंटू बी होता है। तो लेंथ को हमने एल माना है, ब्रेथ को बी माना है, तो एल इंटू बी बराबर 528 हमें एरिया गिवन है प्लॉट का। ये हमारी इक्वेशन नंबर वन बन गई। सेकेंड इक्वेशन है एल बराबर टू बी प्लस वन, क्योंकि लेंथ ब्रेथ के दोगुनी से एक मीटर ज़्यादा है, तो हमने एल को एल बराबर हम लिख सकते हैं टू बी प्लस वन। हमने ये एल की वैल्यू इक्वेशन नंबर वन में लगा दी, तो हमारी इक्वेशन बन जाएगी two B plus one into B बराबर five hundred twenty eight. Bracket का मल्टीप्लाई कर दिया बी का बाहर से, two B square plus one minus five hundred twenty eight. Solve करेंगे, फैक्टराइज कर लिया। फैक्टर ये कि यहाँ पर हमने निकाला है फैक्टर को, ये यहाँ से आपको फैक्टर पता होना चाहिए फैक्टर कैसे बनाते हैं। Twenty one five hundred twenty eight का टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको one zero five one zero five six मिलेगा। फिर हम इसका यहाँ से फैक्टराइज करेंगे और फैक्टराइज करने के बाद आपको जो है इसके फैक्टर्स मिल जाएंगे। फैक्टर हमको मिले thirty three and thirty two. Minus करके हमको यहाँ पे बीच में माइनस का साइन दिया हुआ है, माइनस करके हमको वन लाना है, तो थर्टी थ्री और हमको क्या मिल जाएगा, थर्टी टू मिल जाएगा।
तो ये हमने इसके फैक्टर कर लिया और फैक्टर हमको मिल गए। तो यहाँ से हम देखेंगे बी बराबर हमको सिक्सटीन मिल जाएगा। जब बी सिक्सटीन मिल जाएगा तो हम बी की वैल्यू इक्वेशन नंबर टू में लगा देंगे और इक्वेशन नंबर टू से हमको मिल जाएगा एल बराबर टू बी प्लस वन, मतलब एल बराबर थर्टी थ्री। तो इस तरीके से रेक्टेंगुलर प्लॉट, प्लॉट की लेंथ और ब्रेथ उसका थर्टी थ्री और उसकी विड्थ सिक्सटीन मीटर की हो जाएगी। I hope आपको ये क्वेश्चन बहुत ही आसान क्वेश्चन था, आप समझ में आया होगा। ऐसे ही क्वेश्चंस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you everyone, have a good day.